Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में हम 1 से 11 जुलाई 2021 के बीच में बनने वाले haryana current affairs के सभी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इसमें स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, महर्षि वाल्मीकि संस्कृत विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर श्रेयांश द्विवेदी का इस्तीफा मंजूर होने के बाद किसको अब संस्कृत विश्वविद्यालय का नया कुलपति का कार्यभार कार्यभार दिया गया है? तो संस्कृत विश्वविद्यालय के नए कुलपति बनाए गए हैं प्रोफेसर राजकुमार मित्तल। और प्रोफेसर राजकुमार मित्तल जो है ये चौधरी बंसीलाल विश्वविद्यालय के कुलपति भी है और इनको जो है संस्कृत विश्वविद्यालय का, महर्षि वाल्मीकि संस्कृत विश्वविद्यालय का अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है। और अब राजकुमार मित्तल अगले छह महीने या संस्कृत विश्वविद्यालय में कुलपति की स्थायी नियुक्ति तक इस पद पर बने रहेंगे। और यह इस्तीफा किन्होंने मंजूर किया है? यह इस्तीफा मंजूर किया है राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य ने। और प्रेजेंट टाइम में हरियाणा के नए राज्यपाल बने हैं बंडारू दत्तात्रेय। बंडारू दत्तात्रेय, ये भी आप याद रखें। वहीं महर्षि वाल्मीकि संस्कृत विश्वविद्यालय ये कहां पर है? ये है कैथल में। कैथल में है। कैथल के गांव में कौन सा है? गांव है मुंदड़ी गांव। वहीं प्रोफेसर अजमेर सिंह मलिक ये चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय के नए कुलपति बने हैं। राजबीर सिंह ये महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय के कुलपति हैं। वहीं सोमनाथ सचदेवा ये कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के कुलपति हैं। तो इन्हें भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के नए राज्यपाल कौन बने हैं? तो इसमें आपका आंसर आएगा ये बने हैं बंडारू दत्तात्रेय। आप इसे ट्रिक से भी याद रख सकते हैं, जैसे हरियाणा में जो है भंडारे वगैरह बहुत ज्यादा कराए जाते हैं, तो भंडारे से आप याद रख सकते हैं बंडारू दत्तात्रेय। तो हरियाणा के नए राज्यपाल कौन बने हैं? बंडारू दत्तात्रेय। और इससे पहले जो है ये किस राज्य के राज्यपाल थे? हिमाचल प्रदेश के ये राज्यपाल थे। और ये जो है वर्ष सितंबर 2019 में जो है हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल बने थे। और इस प्रकार जो उनका कार्यकाल जो है सितंबर 2024 में पूरा होगा, यानी पांच साल का इनका कार्यकाल होगा। लेकिन जो है बीच में हिमाचल प्रदेश से हटा दिए गए हैं और हरियाणा के राज्यपाल बने हैं, तो जो बचा हुआ कार्यकाल है वो अब हरियाणा में पूरा होगा, यानी ये सितंबर 2024 तक हरियाणा के राज्यपाल रहेंगे।
नेक्स्ट है बंडारू दत्तात्रेय मूल रूप से कहाँ के रहने वाले हैं? तो मूल रूप से ये रहने वाले हैं आंध्र प्रदेश राज्य के, आंध्र प्रदेश राज्य के। वहीं अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही study zone चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के पूर्व राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो सत्यदेव नारायण आर्य को त्रिपुरा का राज्यपाल नियुक्त किया है। और इससे पहले जो है कप्तान सिंह सोलंकी थे, तो इन्हों इन्हें भी जो है बीच में त्रिपुरा राज्य में ही भेजा गया था राज्यपाल बनाकर। और अब जो है सत्यदेव नारायण आर्य है, इन्हें भी कहां पर भेजा गया है, कहां का राज्यपाल बनाया गया है? त्रिपुरा का। नेक्स्ट है टोक्यो ओलंपिक। टोक्यो ओलंपिक इस महीने में स्टार्ट होने वाले हैं। टोक्यो ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन होंगे? MC Mary Kom, Manpreet Singh, Bajrang Punia, A और बी दोनों। तो इसमें आपका आंसर आएगा ए और बी दोनों, यानी एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। एमसी मैरी कॉम जो है बॉक्सिंग के खिलाड़ी है, मनप्रीत सिंह हॉकी के खिलाड़ी है। एमसी मैरी कॉम किस राज्य से बिलोंग करते हैं? मणिपुर राज्य से बिलोंग करती है। मनप्रीत सिंह ये पंजाब राज्य से बिलोंग करते हैं। और ये पहली बार है जब किन्हीं दो खिलाड़ियों को ध्वजवाहक बनाया गया है उद्घाटन समारोह में। एक इनमें से एक महिला को बनाया गया है, एक पुरुष को बनाया गया है। ऐसा जो है लैंगिक समानता को आश्वस्त करने के लिए ऐसा किया गया है। तो आप याद रखें ये पहली बार है जब दो खिलाड़ियों को जो है ध्वजवाहक बनाया गया है। टोक्यो ओलंपिक खेलों के समापन समारोह में, वो था उद्घाटन समारोह, ये है समापन समारोह में हरियाणा के कौन से खिलाड़ी को भारतीय ध्वज अपने हाथों में संभालेंगे? तो ये हरियाणा के खिलाड़ी हैं, तो इसमें आपका आंसर आएगा बजरंग पुनिया। बजरंग पुनिया कुश्ती के खिलाड़ी हैं। वहीं बजरंग पुनिया हरियाणा के झज्जर जिले से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट है टोक्यो ओलंपिक खेल कब से कब तक खेले जाने हैं? तो टोक्यो ओलंपिक खेल का आयोजन होगा 23 जुलाई से लेकर 8 अगस्त तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है टोक्यो ओलंपिक खेलों में भारत के कुल 121 खिलाड़ियों में से हरियाणा के कितने खिलाड़ी हिस्सा लेंगे? तो टोक्यो ओलंपिक में भारत की तरफ से सबसे ज्यादा खिलाड़ी होंगे हरियाणा के। कितने खिलाड़ी होंगे? 31 खिलाड़ी होंगे। आप देख सकते हैं मैप में भी 31 खिलाड़ी हरियाणा के होंगे, 14 खिलाड़ी पंजाब के होंगे। तो आप सबसे ज्यादा मैक्सिमम खिलाड़ी जो है हरियाणा की तरफ से भाग ले रहे हैं। हरियाणा के खेल मंत्री कौन है? संदीप सिंह, ये भी हॉकी के खिलाड़ी है।
हरियाणा सरकार द्वारा ओलंपिक खेलों में पदक जीतने पर कितनी नगद राशि प्रदान की जाएगी? तो नगद राशि प्रदान की जाएगी, स्वर्ण पदक विजेता को छह करोड़ रुपए दिए जाएंगे, रजत पदक विजेता को चार करोड़ रुपए दिए जाएंगे तथा कांस्य पदक विजेता को ढाई करोड़ रुपए दिए जाएंगे। ये क्वेश्चन एग्जाम में पहले भी पूछा जा चुका है, तो इसलिए आप इसको जरूर याद रखें और ये इनाम दिए जाएंगे हरियाणा सरकार की तरफ से। नेक्स्ट है, जापान में होने वाले टोक्यो पैरालंपिक, ये पैरालंपिक गेम्स की बात हो रही है, टोक्यो पैरालंपिक्स गेम्स के लिए हरियाणा के किस जिले के निवासी जेवलिन थ्रोअर यानी ये भाला फेंक के खिलाड़ी हैं टेकचंद को टिकट मिला है। तो आप सिंपल ये भी याद रख सकते हैं, क्वेश्चन आपका आ सकता है कि पैरालंपिक खिलाड़ी टेकचंद किस खेल से संबंधित है, तो ये भाला फेंक के खिलाड़ी है, जेवलिन थ्रोअर हैं। तो ये हरियाणा के किस जिले से बिलोंग करते हैं? रेवाड़ी के, रेवाड़ी के बावल से ये बिलोंग करते हैं। वहीं इन्होंने साल 2018 में इंडोनेशिया के जकार्ता में हुए पैरा एशियन गेम्स में भी ब्रॉन्ज मेडल जीता था। कौन सा मेडल जीता था? ब्रॉन्ज मेडल जीता था। नेक्स्ट है, डोपिंग टेस्ट में फेल होने के बाद सुमित मलिक पर कितने साल का बैन लगा दिया गया है? तो ये लगा, लगाया गया है दो साल का। और सुमित मलिक ने सोफिया में विश्व ओलंपिक क्वालिफायर में 125 किलोग्राम भार वर्ग में टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया था। हालांकि इन्होंने इसके लिए अपील भी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने पानी के बिल के लिए ई गवर्नेंस परियोजना के तहत शुरू की कागज रहित बिलिंग की शुरुआत किस जिले से की है? तो ये बात हो रही है पानी के बिल की, तो ये बिल जो है एसएमएस के माध्यम से भरा जाएगा और लगभग एक महीने के अंदर जो है पूरे हरियाणा राज्य में ये लागू कर दिया जाएगा। लेकिन स्टार्टिंग आपकी की गई है पंचकुला जिले से। किस जिले से की गई है? पंचकुला जिले से। हरियाणा के मुख्यमंत्री द्वारा सभी सरकारी सेवाओं की जानकारी के लिए कौन सी ऐप लॉन्च की है? तो ये ऐप है जन सहायक आपका सहायक ऐप। इस ऐप के माध्यम से आप सभी सरकारी सेवाओं की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2021 से लोक साहित्य एवं संस्कृति वर्ग के अंतर्गत लोक कवि दयाचंद मायना सम्मान, लोक कवि दयाचंद मायना सम्मान, इसका नाम आप याद रखें, शुरू किया जा रहा है। इसकी सम्मान राशि कितने रुपए होगी? तो इसकी सम्मान राशि है दो लाख रुपए।
हरियाणा साहित्य अकादमी की ओर से वर्ष 2021 से हिंदी तथा हरियाणवी भाषा की विभिन्न विधाओं में कितने नए युवा श्रेष्ठ कृति पुरस्कार शुरू किए गए हैं? तो ये किए गए हैं फोर्टीन, चौदह। और इसके तहत विजेताओं को इकतीस इकतीस हजार रुपए की पुरस्कार राशि प्रदान की जाएगी। वहीं हरियाणा साहित्य अकादमी के निदेशक कौन है? डॉक्टर चंद्र त्रिखा, डॉक्टर चंद्र त्रिखा, ये भी आप याद रखें। और वहीं जो है राज्य में दिए जाने वाले युवा लेखन सम्मान, युवा लेखन सम्मान ये पहले दो व्यक्तियों को दिया जाता था, अब ये दो से बढ़ाकर चार कर दिए गए हैं। और इस पुरस्कार के तहत विजेताओं को पचास हजार रुपए की इनाम राशि दी जा, दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के मुख्यमंत्री द्वारा शहरी निकायों की दुकानों और मकानों पर 20 साल से अधिक काबिज लोगों को मालिकाना हक दिलाने के उद्देश्य से किसकी शुरुआत की गई है? तो इस योजना का नाम आपको बताना है। तो ये योजना है मुख्यमंत्री शहरी निकाय स्वामित्व योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के राष्ट्रपति जोवेनेल मोइसे के निजी आवास में कुछ अज्ञात लोगों ने, लोगों के समूह ने उनकी हत्या कर दी? तो राष्ट्रपति का नाम आप याद रखें जोवेनेल मोइसे, जोवेनेल मोइसे। और ये किस देश के राष्ट्रपति थे? ये थे हैती देश के राष्ट्रपति। ये यहाँ पर है, कैरिबियन देश है हैती, तो ये यहाँ पर देश है, मैप में आप देख सकते हैं। ये आपका यूएसए है और आपका जो है ये उत्तरी अमेरिका, ये साउथ अमेरिका, यहाँ पर जो है ये एक छोटा सा देश है हैती। नेक्स्ट है, अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस ने 5 जुलाई को कंपनी में बतौर सीईओ आखिरी बार काम किया। अमेजन के नए सीईओ कौन बने हैं? सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ये बने हैं एंडी जेसी, एंडी जेसी। वहीं आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए और study zone चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.